आपने चुनावी वादों का घोशना पत्र बहुत देखा होका लिकिन ऐसा घोशना पत्र शायद ही आपने कभी देखा हो स्टाम्प पेपर पर चुनावी वादों की घोशना जी हाँ, अब तक माना जाता था कि नेता चुनाव से पहले चुनावी वादे करते हैं जिसे वो पूरा करेंगे इसकी कोई गरेंटी नहीं होती थी लेकिन अब दौर बदल गया है अब चुनावी वादे पूरे करने की गरेंटी बकाईदा स्टांप पेपर पर लिख कर दी जा रही है 36 गड़ के बीजापूर में सरपंच परत्याशी ने अपना गोशना पत्र एक स्टांप पेपर पर चपवाया है यहां ये पहली बार है कि सरपंच परत्याशी गोशना पत्र जारी करता है और ये तो अपने आप में अनोखा है ही कि चुनावी घोशना स्टाम पेपर पर की जा रही है यहां पाली के बिजापुर गाउं में सरपंच पत की प्रत्याशी सविता कनवर ने अपनी चुनावी घोशना एक स्टाम पेपर पर की है स्टाम्प पेपर पर गाउं में 15 से ज्यादा बड़े काम कराने का वादा किया गया है सवीता घर घर जाकर स्टाम्प की कॉपी बाट रही है और लोगों को यकीन दिला रही हैं कि वो अपने वादे जरूर पूरे करेंगी सवीता की ये चुनावी चाल सिर्फ उनके गाउं में ही नहीं बलकि पूरे शित्र में चर्शा का विशय बनी हुई है अब सवीता कि स्टाम्प पेपर वाले चुनावी गोशना पत्रगादाओं जनाता का कितना वोट उन्हें दिला पाता है ये 17 जन्वरी को होने वाले मतदान के बाद पता चलेगा वाले मतवादाओं जन्हें है झाल झाल झाल